हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? Welcome to Shiksha Dham. हम एक न्यू चैप्टर करने वाले हैं स्टार्ट ट्वेल्थ क्लास के लिए, और चैप्टर का नाम है retirement of partner, जो बहुत इंपॉर्टेंट है। और बिलीव मी, इतने ईजीएस्ट वे से करेंगे ना कि जब आप चैप्टर करोगे तो आप खुद बोलोगे कि मेरे सिक्स मार्क्स तो पक्के हो गए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं रिटायरमेंट ऑफ पार्टनरशिप फर्म। इसकी कुछ कंडीशन है। कंडीशन आपका यही है जो न्यू क्वेश्चन हम करेंगे, आपको प्रेजेंट क्लास में होना पड़ेगा मेंटली, ठीक है ना। आपको देखना पड़ेगा कि भाई कैसे कैसे हो रहा है, क्या कॉन्सेप्ट है। एक क्वेश्चन समझ में आ गया, सारे क्वेश्चन वैसे ही हैं, सिमिलर टाइप के हैं, बस एडजस्टमेंट एक आध ऊपर नीचे आएगा। और छह नंबर का यही क्वेश्चन आएगा आपका। रिटायरमेंट में और डेथ में चॉइस आने वाला है कि एक क्वेश्चन हमेशा एग्जाम में दो क्वेश्चन ऐसे आएगा, या तो ए करो या बी करो, इस टाइप से आएगा। तो इसके अंदर जो चॉइस रहेगा ना, रिटायर पहले होता था एडमिशन और रिटायरमेंट में चॉइस, तो एडमिशन तो चला गया। अब रिटायरमेंट और डेथ और डिसोल्यूशन तीन चैप्टर बारह नंबर का है। तो डिसोल्यूशन तो बिल्कुल अलग है, तो उसको वो कंपनसेट करेंगे नहीं, वो तो छह का आएगा। बाकी रिटायरमेंट और डेथ को कितने नंबर का देंगे, वो छह नंबर का। तो इन दोनों में चॉइस आने के चांसेस रहता है। तो अगर आपने ये वाला कॉन्सेप्ट कर लिया तो सिक्स मार्क्स आपके पूरे कंप्लीट हो जाएंगे फर्स्ट टर्म के, ठीक है ना। तो क्वेश्चन नंबर आपके बुक का तीस, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टी। और हम इस तरीके से करेंगे ना, डेफिनेटली आपको पूरा समझ में आएगा। मैंने कहा बस आपको कंसंट्रेट यहां करना है, बुक के अंदर पॉइंट्स देखना है, कोई इधर उधर की बातें नहीं, ठीक है। और जो बच्चे वर्चुअल क्लास वाले हैं वो भी सीधा इसी पे फोकस रखेंगे तो इजीली बहुत जल्दी समझ में आ जाएगा। तीन अकाउंट प्रिपेयर कर लेता हूं मैं ब्लैंक, और मेरे साथ साथ आप भी प्रिपेयर कर ले तो ज्यादा बेटर है। एक रिवैल्यूएशन अकाउंट बना लेते हैं, मैं समझाऊंगा भी, ऐसा नहीं है कि नहीं समझाऊंगा, मैं बताऊंगा भी कि ये अकाउंट्स क्यों बनाया जा रहा है। एक रिवैल्यूएशन और दूसरा सबसे आसान अकाउंट पार्टनर्स कैपिटल।
डरा क्यों रहा है यार?
कितने पार्टनर एक बार बताओगे? क्वेश्चन नंबर तीन है,
एक्स वाई जेड
एक्स, वाई और जेड।
दो दो।
एक रिवैल्यूएशन का ना और भी नाम है, प्रॉफिट एंड लॉस एडजस्टमेंट बोला जाता है। तो कई बार एग्जाम में बोल देते हैं कि पी एंड एल एडजस्टमेंट बनाओ तो स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाता है, तो इसलिए ध्यान रखना है। तीसरा वन लाइनर क्वेश्चन में पूछा जा सकता है कि आप इसका नेचर बताओ, तो नेचर इसका होता है नॉमिनल, ठीक है ना। और एग्जामिनर के माइंड को आपको पता ही है, वो कुछ भी पूछ सकता है और वो चीजें पूछता है जो चीजें हमें पता होता है ना, उससे थोड़ा सा क्या करता है, आसान पूछ लेता है वो जो पता होता है। जैसे इस बार एमसीक्यू में था ना, आपको पता था पचास पार्टनर, पचास पार्टनर, पचास पार्टनर, उसने बोला आप पचास ज्यादा नंबर है, मैं थोड़े कम नंबर पूछ लेता हूं। चार पार्टनर दे रखे थे, अलग से और कितने पार्टनर होने चाहिए, तो आंसर था 46, क्वेश्चन नंबर जो टू था। तो बस आपने समझना है उसको, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, हाँ पता है सब बच्चों ने ठीक किया, कुछ बच्चों ने गलत किया, वो जो भी किया। अब देखो इसका सबसे पहले ये रिवैल्यूएशन अकाउंट है। रिवैल्यूएशन अकाउंट क्या होता है जी? रिवैल्यूएशन अकाउंट हमारा जितने भी एसेट्स और लाइबिलिटी को दोबारा वैल्यूएशन करने की वजह से जो अकाउंट प्रिपेयर होता है उसे रिवैल्यूएशन अकाउंट बोलते हैं। सर ये बनता क्यों है, क्यों, क्या लॉजिक है बनने का? तो एक्स, वाई और जेड है, इसने जेड को निकाल दिया धक्के मार के, अब बचा कौन? और जब ये निकल गया तो इसे क्या बोला? रिटायर हो गया। एक्स और वाई, एक्स और वाई सोच रहे हैं ठीक है अच्छा हुआ ये मनहूस चला गया, अब अपना बिजनेस दोबारा अच्छे से तैयार करते हैं, बिल्कुल नए सिरे से स्टार्ट करते हैं। लेकिन ये बोलेगा भाई मैं तो जा रहा हूं, तो मुझे सारा बेनिफिट्स चाहिए, एक मुझे कैपिटल चाहिए, मुझे गुडविल चाहिए, और मैंने जो लैंड और बिल्डिंग खरीदा था उस टाइम पे उसके वैल्यूएशन की वजह से जो प्रॉफिट होगा वो भी चाहिए मुझे। तो रिवैल्यूएशन बनाने का मतलब इसका नजर सिर्फ कैपिटल और गुडविल पे नहीं है। उसने देखा था मैं जब आया था तो 5 लाख की बिल्डिंग खरीदी, आज 50 लाख की, तो मैं ऐसे कैसे छोड़ के चले जाऊं इसे, उसमें जितना बेनिफिट हुआ वो भी मुझे चाहिए। तो इसलिए इन दोनों को मजबूरन दो रीजन है। एक तो रिटायरिंग पार्टनर का डिमांड होता है कि भाई एसेट्स और लाइबिलिटी का वैल्यूएशन करके इसमें जितना फायदा नुकसान हुआ वो बताएं। दूसरा ये भी चाहते हैं कि अब नई शुरुआत करेंगे, न्यू एकदम बिजनेस स्टार्ट करेंगे उसके लिए। तो यहां पे जो भी हमारा रिवैल्यूएशन के इस साइड में आएगा ना, टू साइड में, वो सारा का सारा आएगा लॉसेस और या फिर एक्सपेंस बोल सकते हो। लॉसेस का मतलब है अगर कोई एसेट्स हमारा घट जाता है तो इधर आ जाएगा, और लाइबिलिटी अगर मेरा बढ़ जाता है तो भी इधर आएगा, क्योंकि लाइबिलिटी का बढ़ना भी क्या है हमारे लिए लॉस है, और एसेट्स का घटना भी हमारे लिए लॉस है। इस साइड में अगर कोई लाइबिलिटी हमारा घट जाएगा तब आएगा, लाइबिलिटी का घटना हमारे लिए फायदा है और एसेट्स का बढ़ना हमारे लिए फायदा है। यहां तक कोई दिक्कत है क्या? यहां तक समझ में आ रही है सारी बातें? यहां से जो प्रॉफिट एंड लॉस निकलेगा, कुछ भी निकलता है, लॉस निकलेगा प्रॉफिट, वो सीधा पहुंच जाएगा पार्टनर्स कैपिटल में और पार्टनर्स कैपिटल में चला जाएगा। पार्टनर्स कैपिटल, कैपिटल सबसे पहले सोचो कैपिटल होता कहां है? लाइबिलिटी साइड में। अब भाई लाइबिलिटी साइड का मतलब क्रेडिट में होता है ये। अब क्रेडिट में जब होता है तो अगर हमें कुछ भी आइटम, क्रेडिट वाले आइटम को अगर मुझे बढ़ाना हो तो क्रेडिट करना होता है, और अगर घटाना हो तो डेबिट, उल्टा हो जाता है रिवर्स के केस में। तो मान लो मुझे कोई चीज पार्टनर को देना है, मुझे पार्टनर को सैलरी देना है, क्रेडिट में लिखेंगे, कमीशन देना है क्रेडिट में लिखेंगे, उसको मुझे रिजर्व देना है क्रेडिट में लिखेंगे, वर्कमैन कंपनसेशन देना है क्रेडिट में लिखेंगे, रिवैल्यूएशन का प्रॉफिट देना है क्रेडिट में लिखेंगे। यानी जब पार्टनर को कोई चीज रिसीव हो रहा होगा ना तो किधर लिख देंगे? बाय साइड में, क्रेडिट का मतलब बाय साइड। और जब कभी भी पार्टनर का क्या हो रहा होगा, रिसीव नहीं कर रहा, पार्टनर को देने हैं उल्टा, कब कब देने पड़ सकते हैं पार्टनर को, ड्राइंग कर लिया तो इधर आ जाएगा, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग है तो इधर आ जाएगा, बिजनेस का लॉस हो गया, प्रॉफिट में तो क्रेडिट आ रहा था, लॉस के केस में किधर आ जाएगा, डेबिट में आ जाएगा। और क्या हो सकता है, एडवर्टीजमेंट सस्पेंस अकाउंट एक पॉइंट होता है जो कि हमारा फिक्टिशियस एसेट्स होता है, नाम मात्र का, वो भी कहां आ जाता है हमारा, डेबिट में आ जाता है। तो इस तरीके से हम पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट करते हैं। बाकी जब मैं अभी अमाउंट क्वेश्चन करेंगे पूरा तब तो सारा क्लियर ही होगा। इसके बाद सर ये तो बिल्कुल सिंपल सी बात है, यूनिक क्या है, दो ही बातें इसके अंदर यूनिक होगी। एक तो जो हम प्रीमियम देंगे उसकी एंट्री कैसे करना है ये सीखना है, दो बातों पे फोकस रहेगा। दूसरा जो रिटायरिंग पार्टनर है उसको पैसे कैसे लौटाने हैं, यहाँ पे ये क्वेश्चन सीखने वाला है, ठीक है, क्योंकि पुराने पार्टनर को तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। बैलेंस शीट की बात करें, सिंपल, इधर लाइबिलिटी इधर एसेट्स, इसमें कुछ बताने वाली ज्यादा चीजें है नहीं। कैपिटल आएगा इधर आ जाएगा, बिल्डिंग एसेट्स मशीनरी वगैरह इस साइड आ जाएगा। क्वेश्चन करने का तरीका क्या होगा, सबसे पहले क्वेश्चन को करें तो रिवैल्यूएशन अकाउंट देखिए कितने पेजेस में बन जाता है। रिवैल्यूएशन अकाउंट आपका सात से आठ लाइन, दस लाइन मैक्स टू मैक्स। उसके नीचे बनाइए पार्टनर्स कैपिटल और बैलेंस शीट बनाइए दूसरे पेज पे। अब बच्चे क्या करते हैं, एक पेज पे रिवैल्यूएशन, एक पेज पे बन गया नीचे पार्टनर्स कैपिटल, और दूसरे पेज में भी आप मान के चलिए सिक्सटी परसेंट एरिया में क्या बन गया, बैलेंस शीट बन गया, यानी दो पेजेस में क्वेश्चन खत्म हो गया। लेकिन वो दूसरा क्वेश्चन भी बैलेंस शीट के नीचे से ही स्टार्ट कर देते हैं, तो ये गलती ना करें। एक क्वेश्चन करने के लिए आपको दो पेजेस का इस्तेमाल करें, थोड़े से लाइन बचता है, क्योंकि हमें आप जब हमारे फ्रंट पे रहेगा ना तो हम एंट्री को इजीली क्या कर पाएंगे, वेरीफाई। पीछे आगे करने में ना कई बार क्या होता है, मिस्टेक्स हो जाता है। एग्जाम में भी यही पैटर्न फॉलो करना है और अभी प्रैक्टिस करोगे तब भी यही फॉलो करना है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टी में सबसे पहले हमें एडजस्टमेंट करना चाहिए। सबसे पहले क्या करेंगे हम, एडजस्टमेंट। रूल जो है इसका मैं रूल बताऊं तो सबसे पहले एडजस्टमेंट क्या कहता है, वाई रिटायर हो रहा है, ठीक है रिटायरमेंट है, वाई रिटायर हो रहा है। कहता है goodwill of the firm seventy thousand not appear in the books of account, ठीक है भाई। अब देखो हमें कितना पागल बना रहा है ये एग्जामिनर, अगर अपीयर होता तो हमें पता नहीं चल जाता कि बैलेंस शीट में होता है। ये हमें बता रहा है specially not appear in the books, लेकिन बच्चा बोलेगा अरे ये कौन सी गुडविल आ गई, not appear वाला था। भाई ये बताना चाहता है बैलेंस शीट में ढूंढने की कोशिश मत करो, नहीं मिलेगा, ये अलग से गुडविल है, ये बताना चाहता है बस। तो ये सत्तर हजार रुपए गुडविल है। अब सत्तर हजार रुपए गुडविल का क्या ट्रीटमेंट होता है जी, गुडविल का ट्रीटमेंट होता है पार्टनर्स के कैपिटल में कुछ एडजस्टमेंट है, इसे मैं थोड़ी देर बात करूंगा। उससे बाद देखता है बैड डेट्स दो हजार रुपए राइट ऑफ हो गया। बैड डेट्स किसके ऊपर एडजस्टमेंट होगा, डेटर, डेटर ढूंढते हैं, डेटर है उन्नीस हजार। तो मैंने एसेट साइड में लिखा डेटर और इनसाइड में लिखा मैंने डेट्स हो गया ना माइनस डेट्स, तो बैड डेट्स हो गया दो हजार, पता है जी दो हजार का मतलब लॉस हो गया, तो ये सीधा कनेक्टेड किससे हो जाएगा, रिवैल्यूएशन, रिवैल्यूएशन के debit side to bad debts के नाम से।
दो हज़ार।
टू बेड डेट्स 2000। कोई डाउट है? कोई डाउट नहीं? चलिए आगे देखते हैं क्या कहता है ये। पेटेंट कहता है, पेटेंट होता क्या है, एक इंटेंजिबल एसेट्स है, ठीक है। तो कहता है यहां पे पेटेंट कंसीडर वैल्यूलेस। वैल्यूलेस का मतलब होता है जिसका कोई मूल्य ना हो, जीरो, उसे जीरो के समान मानो पेटेंट को। तो जी पेटेंट दे रखा है, कई बच्चों के माइंड में होता है पेटेंट इंटेंजिबल है, गुडविल इंटेंजिबल है, पेटेंट को भी बांट दो उठा के पार्टनर्स कैपिटल में। नहीं, गुडविल जो होता है उसको कहा गया है कि आप नहीं दिखा सकते, पेटेंट तो दिखा सकते हो आप, ठीक है ना। पेटेंट तो आपको, पेटेंट पता है कैसे होता है, आपको पैसे देने पड़ते हैं। पेटेंट का मतलब आपने अपने काम को, अपने स्पेशलिटी को रजिस्ट्रेशन करवाया है, उसी को तो पेटेंट बोला जाता है। उसके बदले आपको सरकार को पेमेंट दिए हैं, तो पेमेंट दिया तो एसेट्स बनाना, इसलिए। लेकिन गुडविल के लिए आप पेमेंट देते हो तो दिखा सकते हो, पेमेंट नहीं दिया, अपनी मेहनत से धीरे धीरे गुडविल बन गया तो उसे नहीं दिखा सकते। ए एस ट्वेंटी सिक्स यही कहता है हमें। तो पेटेंट वैल्यू लेस हो गया, तो यहां पे पेटेंट लिखने की जरूरत नहीं है, सारा का सारा नुकसान हो गया। तो पेटेंट अगर देखें तो कितने का है, 9000 का, टू पेटेंट 9000। काफी बच्चों का होता है ये बांट देते हैं इस साइड ले जाके इंटेंजिबल समझ के। अब पेटेंट के बाद आगे कहता है रिवैल्यूएशन पार्टनर्स कैपिटल, हाँ ये सारी चीजें तो हम बनाएंगे अभी, और गुडविल वगैरह कहता है। पहला काम एडजस्टमेंट खत्म हो गया लगभग लगभग, सिर्फ एक एडजस्टमेंट मैंने छोड़ा हुआ है, वो मैं लास्ट में करूंगा अभी, ठीक है। अब एसेट साइड को कंप्लीट कर लेते हैं। सबसे पहले क्या दे रखा है, कैश बैलेंस। कैश कितने का है,
आठ
8000 रुपए। और डेटर लिख लिया, स्टॉक कितने का, 42000। स्टॉक हमारा 42000। स्टॉक के बाद कित क्या है, बिल्डिंग 2,07,000।
कॉपीराइट।
और इसके बाद क्या है, पेटेंट। पेटेंट दिखाएंगे यहां पे नहीं, वो तो जीरो हो गया। अब किसी को मन नहीं मान रहा तो पहले पूरा अमाउंट लिख देना, फिर पूरा अमाउंट लेस कर देना, फिर साइड में जीरो दिखा देना। लेकिन मैं कहूंगा ये सिर्फ टाइम वेस्टिंग है, ठीक है। अब लाइबिलिटी में आ जाते हैं, क्रेडिटर 49, क्रेडिटर लिख दो 49। देखो यहां तक सब बच्चों को अगर समझ में आ रहा है कि जी एसेट्स एसेट्स की जगह पे जा रहा है, लाइबिलिटी लाइबिलिटी की जगह पे जा रहा है, तो कोई दिक्कत ही नहीं है। लेकिन किसी को लग रहा है कि क्रेडिटर क्यों गया लाइबिलिटी में, तो उसका मैं कोई समाधान नहीं कर सकता, ठीक है ना। तो अब देखो यहां पे रिजर्व, रिजर्व क्या होगा, पार्टनर्स कैपिटल में बट जाएगा। कुछ चीजों को पार्टनर्स कैपिटल में बांट दिया जाता है। क्या क्या बांट दिया जाता है, एक बांटा जाता है जनरल रिजर्व, सर जनरल रिजर्व को सिर्फ रिजर्व भी बोलते हैं। नंबर दो क्या बांटा जाता है? वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व, लेकिन सब्जेक्ट टू एडजस्टमेंट के अकॉर्डिंग। नंबर थ्री पे क्या बांटा जाता है? इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व, लेकिन सब्जेक्ट टू कंडीशन। हम जब हम करेंगे एडजस्टमेंट देख लेंगे, मैं इसलिए स्टार लगाते जा रहा हूं। और क्या बांटा जाता है जी? पुराना प्रॉफिट एंड लॉस का बैलेंस, प्रॉफिट एंड लॉस का बैलेंस। अगर बैलेंस आपका प्रॉफिट एंड लॉस इधर दिखता है पुराने बैलेंस शीट में तो बटेगा यहां, और अगर एसेट्स में दिखता है तो इसका मतलब क्या होगा? लॉस होगा। और लॉस कहां बटेगा? प्रॉफिट, पार्टनर्स कैपिटल के डेबिट साइड। समझ में आ रही है बात आपको? आगे देखते हैं और क्या बट सकता है हमारा इसके अलावा। इसके अलावा नंबर पांच एडवर्टीजमेंट सस्पेंस, और इन सभी को बांटा जाता है ओल्ड रेशियो में। मैंने कुछ चीजें लिख दिया, लेकिन हाँ इसके अंदर कुछ चीजें ऐसी भी हैं जो कि ये वाला कहां बटेगा पार्टनर्स कैपिटल में बताओ?
Debit side.
डेबिट, बाकी सब क्रेडिट में। अगर लॉस हुआ तो कहां बटेगा? डेबिट में बटेगा। सिंपल सी बात है। किस रेशियो में बटेगा? ओल्ड रेशियो में, ठीक है ना। तो यहां पे रिजर्व दे रखा था तो मैं रिजर्व लिख देता हूं बाय साइड में, बाय रिजर्व। रिजर्व अमाउंट क्या है?
अठारह
अठारह हजार पांच सौ। अठारह हजार पांच सौ को रेशियो में बांट देते हैं और अमाउंट है, रेशियो क्या है भाई हमारा? Two to one, two to one है, तो फाइव इंटू टू, तो सेवेंटी फोर, सेवेंटी फोर और थर्टी सेवन। जी पहले ये देखिए डाउट है या नहीं यहां तक, क्लियर है ना ये? क्योंकि बैलेंस शीट मैंने खत्म कर दिया लगभग लगभग। अब जो बैलेंस है उसको क्या किस नाम से लिखेंगे? बैलेंस बीडी, और अमाउंट बता दीजिए आप,
Eighty two thousand, sixty thousand,
eighty two, sixty thousand,
seventy five thousand five five hundred.
seventy five. अब मैंने जब बार बार डिस्कशन किया है कि जब पार्टनर रिटायर होता है ना तो उस पार्टनर को हम उसका कैपिटल दे देते हैं। तो कैपिटल का मतलब ये नहीं कि स्टार्टिंग वाला कैपिटल दे के हम रफा दफा करेंगे। कैपिटल का मतलब बोलता है भाई सारा एडजस्टमेंट के बाद जो कैपिटल बन रहा है वो, तो एडजस्टमेंट का मतलब सब जोड़ के लेके जाएगा वो। समझ में आई बात? सिर्फ ये कैपिटल नहीं देंगे, पूरा टोटल। अब एक एडजस्टमेंट रह रहा था। अब यहां पे न्यू रेशो दे रखा है क्वेश्चन में कहीं भी, मैं यही चाहता था न्यू रेशो ना दे, क्योंकि इसमें तो आसान हो जाता है काम। पार्टनर कौन है? एक्स, वाई और जेड, तीन पार्टनर है। रेशो क्या था हमारा? टू टू वन। गया कौन? जेड गया, वाई गया?
Y
वाई गया, वाई चला गया तो new ratio,
two is to one,
gaining ratio
two is to
समझे बात? ये हम पहली क्लास में सीख चुके हैं। न्यू रेशो भी आ गया, गेनिंग रेशो भी आ गया। अब प्रीमियम का ट्रीटमेंट करते हैं। तो सबसे पहले मुझे प्रीमियम निकालना पड़ेगा कि उसका हिस्सा क्या है, क्योंकि जो प्रीमियम आपको दे रखा है क्वेश्चन में वो कौन सा प्रीमियम है, वो फर्म का प्रीमियम है। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले निकाल लेते हैं, किसका हिस्सा निकाले बताओ, वाई शेयर ऑफ।
वाई का
अब मैं आपसे पूछता हूं अमाउंट क्या है बताओ गुडविल का।
मल्टीप्लाई वन बाय फाइव
अब मैं जिस बच्चे से पूछूं वो बताना। सागर आप बताओ इसको किससे मल्टीप्लाई किया जाए। ये सत्तर हजार रुपए क्या है? नहीं, आपका नाम सागर नहीं है, पता ही नहीं है सत्तर हजार क्या है। आप आगे आइए, नहीं दिख रहा तो विजुअल। कितने नंबर का क्वेश्चन आएगा ये पेपर में?
छः नंबर।
छह का तो आगे आइए जल्दी। <laughs>
एक ही क्वेश्चन आएगा पूरा छह नंबर का।
बिल्कुल हाँ।
ज्यादा आ गया आ गया थोड़ा
अब सत्तर हजार रुपए आप बताओ क्या है सत्तर हजार? नहीं, आपसे ही बोल रहा हूं,
ये क्या पूछा आपने?
सत्तर हजार रुपए क्या है ये?
ये प्रीमियम या वाई
किसका प्रीमियम? वाई का प्रीमियम। देख रहे हो यहां पे बच्चे बिना नशा के ही नशे में रहते हैं। <laughs>
ठीक है भाई, ठीक है, समझ गया।
ये सत्तर हजार रुपए पूरे फर्म का है। अब इसमें से हम निकालेंगे वाई का शेयर। वाई का रेशो क्या है हमारा?
अब
अब टू बाई फाइव जो निकालते हैं ट्वेंटी एट। अब ये ट्वेंटी एट थाउजेंड जो आया है ये आया है हमारा किसका शेयर? ये अब वाई का आया है, ठीक है ना। अब ये वाई का शेयर आ गया। अब ये शेयर जो है वाई को देना है और देने वाला कौन है? एक्स और जेड है। यानी मुझे वाई के अकाउंट को क्रेडिट करना पड़ेगा और जेड के अकाउंट और एक्स के अकाउंट को डेबिट करना पड़ेगा। यही लॉजिक कहता है, क्योंकि ध्यान से सोचो देना किसको है जी, वाई को देना है, तो वाई को क्रेडिट कर देना। तो सीधा अट्ठाईस नहीं करेंगे, इसका कुछ रूल है, कुछ प्रोटोकॉल्स है। क्या आप इसको किसमें करेंगे? गेनिंग रेशो में। और गेनिंग रेशो में अगर मैं इसे बांटू अट्ठाईस को, तो आप सिंपल जानते हैं कि अट्ठाईस हजार को बांटते हैं तो तीन, सात हजार, चौदह हजार और नहीं
इक्कीस और सात हजार।
इक्कीस हजार और सात हजार, सही बताया ना?
हाँ।
ठीक है, इक्कीस और सात। तो यानी हम Y के खाते को क्रेडिट तो करेंगे लेकिन रूल के हिसाब से, यानी एक बार इक्कीस हजार क्रेडिट होगा इसके अकाउंट में और एक बार, बिल्कुल सावधान रहना यहां पे, ध्यान देना। यानी अब यहां पे इक्कीस हजार कौन देगा?
एक्स नहीं एक्स
एक्स
एक्स देगा, तो एक्स कैपिटल लिखना है यहां। हम एक्स में नहीं लिख रहे, वाई में लिख रहे हैं क्योंकि। और सात हजार कौन देगा?
जेड
तो बाय जेड कैपिटल। समझ में आई यहां तक बात? यानी जिस पार्टनर को मिलेगा उसके पार्टनर्स को क्रेडिट तो करना है, लेकिन साधारण तरीके से क्रेडिट नहीं करना, कुछ रूल के हिसाब से करना है, जो पार्टनर देगा उसके नाम से। और सिंपली आप देखो ना तो जर्नल एंट्री आप बड़े आराम से बताते थे, सर कर दो एक्स और जेड और टू वाई कर दो, तो वही तो कर रहा हूं मैं। वाई अकाउंट में गया बाय एक्स, वाई अकाउंट में गया बाय जेड, लेजर पोस्टिंग याद हो तो यही है। अब हम यहां करेंगे टू जेड, टू जेड का मतलब अब एक्स का भी कैपिटल कम होना चाहिए और वाई, जेड का कैपिटल भी क्या होना चाहिए, तो एक्स का कैपिटल कम कितने से होगा?
भैया तो टू वाई नहीं लिखेंगे, टू जेड लिख दिया आपने।
अच्छा वाई लिखेंगे, हाँ। और इसका कैपिटल कितने का कम होगा?
सात हजार।
पहले देखिए समझ में आया नहीं है,
हाँ भैया।
ये मेन एंट्री है और सात नंबर बच्चा इसी एंट्री को गलत करके गवा देते हैं। और ये एंट्री बच्चा इतना मुश्किल मानता है ना कि चैप्टर छोड़ देता है ये। और मेरे हिसाब से इसमें कुछ है नहीं कि भाई जिसको मिलना है क्रेडिट और दोनों अकाउंट को डेबिट कर दिया, यहां तक कोई समस्या है नहीं है। अगर यहां तक कोई समस्या नहीं तो मान के चलो आपके सात नंबर, सात नहीं छह, छह नंबर मान के चलो आप इजीली गेट कर सकते हो, कोई समस्या है ही नहीं, कोई दिक्कत, एडजस्टमेंट सारा डन। अब टोटलिंग का काम है, सबसे पहले ये टोटल होगा, फिर ये टोटल होगा, लास्ट में बैलेंस शीट पे आएंगे। इसको टोटल कर लेते हैं, इसमें तो सीधा लॉस ही आ रहा है, ग्यारह हजार, ग्यारह हजार। अब आप याद करो इसको बनवाया किसने था? पुराने पार्टनर ने बोला था बनाने को। क्या पुराना जो रिटायरिंग पार्टनर है क्या वो बोलता है कि रिवैल्यूएशन करो? नहीं बोलता।
मैं वाई
वो बोलता है ना भाई दस लाख का बिल्डिंग पचास लाख हो गया, मेरे को ऐसे निकाल देगा, बोलता है ना वो मेनली। तो वो बोलता है, तो वो क्यों बोलता है पता है? उसे लगता है इसमें से प्रॉफिट निकलेगा तो मेरा कैपिटल बढ़ेगा। लेकिन यहां पे तो उसकी बेवकूफी हो गई थोड़ी सी, ठीक है ना। यहां पे किसमें आ गया? लॉस में। तो बोला कि भाई तीनों को बांटने पड़ेंगे, यानी ये जो रिवैल्यूएशन का प्रॉफिट लॉस है किसमें बटेगा? सभी पार्टनर में बटेगा, क्योंकि यहां पे सिक्स पॉइंट और कर देते हैं ना रिवैल्यूएशन प्रॉफिट।
भैया वो मना नहीं कर सकते।
अच्छा फिर कैलकुलेशन क्यों करवाया, अकाउंटेंट की सैलरी, ये सब रूल के हिसाब से, क्योंकि देखो मना तब करते हैं जब आपके हाथ में पोजीशन हो, देना तो इन दोनों को पैसे है ना, तो ये कुछ नहीं बोलेगा, बोलेगा जो मिल रहा है चुपचाप से ले लो। हाँ जी बताओ,
ये जो प्रीमियम बढ़ा
गलत बांटा, मेरे को भी लग रहा था थोड़ा थोड़ा। तीन और तीन यानी आ जाएगा सात, नहीं
अठारह हजार समथिंग कुछ था।
अट्ठाईस हजार तीन के पहाड़े में तो जाता ही नहीं।
वही तो कह रहा हूँ।
मैं वही पूछ रहा था आप लोगों के पे यकीन करके मैं फंस गया
चलो भैया हम लोगों ने ठीक कर दिया।
यार। अठारह छह सौ छियासठ,
ये सोनू हमेशा गलत बताता है।
इधर ध्यान दीजिए, इधर ध्यान दीजिए, कोई बात नहीं, एक बार और करने का मौका मिल गया एडजस्टमेंट, और क्या हुआ, यहां पे क्या आ जाएगा। अब देखो बैलेंस शीट का मिलना, मैच हो जाना हमेशा ठीक नहीं होता। अब जैसे मैंने ये एरर किया था ना, बैलेंस शीट मैच हो जाता डेफिनेटली, लेकिन बुक से मैच नहीं होता, वो आंसर गलत माना जाता। नाइन थ्री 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 और यहां पे भी आ जाएगा वन एट सिक्स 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 और नाइन थ्री थ्री थ्री। अब एक चीज ध्यान देना, यहां पे टोटलिंग ना पूरा नहीं होगा तो किसी को भी एक को फोर कर दो या सेवन कर दो, राउंड फिगर कर देते हैं ताकि टोटलिंग हमारा इक्विवेलेंट आ जाए। एक दो रुपए का फर्क भी आ जाए ना बैलेंस शीट में तो कोई चिंता करने वाली बात नहीं है, उसमें कोई लड़ाई झगड़ा नहीं करना इसमें मैं, ठीक है। अब देखते हैं हम आगे रिवैल्यूएशन का प्रॉफिट। अब रिवैल्यूएशन का लॉस डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं तीनों में, कितने रुपए का, ग्यारह हजार रुपए का। ग्यारह हजार रुपए तीनों में बांट दिया जाए तो कितने कितने बढ़ जाएगा, two two one divided by five, चौवालीस सौ, चौवालीस सौ और बाईस सौ। और ये लॉस कहां आएगा, टू में, टू रिवैल्यूएशन लॉस चौवालीस सौ, चौवालीस सौ और ट्वेंटी टू हंड्रेड। कोई दिक्कत, ठीक है। अब समस्या ये आती है कि भाई सब कुछ तो हो गया, अब सबसे पहले हमें यहां पे ध्यान देना है किस पे, सारा फोकस इस पे है, इसी की वजह से ये चैप्टर बना है, नहीं तो नहीं होता ये चैप्टर, ठीक है, वाई के वजह से। तो अब इसको हमें पैसे देने हैं। अब दो कंडीशन हो सकता है पैसे देने के, या तो हम इसे पैसे दे दें, तो पैसे अगर देखो, अब मैं सिंपल सी बात करता हूं, जो इसका बैलेंस निकलेगा, आप मुझे बताना, जो इसका बैलेंस निकलेगा, अगर मैंने लिख दिया बैलेंस सीडी, तो इसका मतलब पता ही क्या होगा, ये जाना नहीं चाह रहा, कैरी डाउन होगा ये। तो बैलेंस सीडी लिखेंगे क्या इसके आगे? अगर बैलेंस सीडी आपने लिख दिया तो इसका मतलब क्या हुआ कि रिटायर ही नहीं हुआ, तो बैलेंस सीडी तो नहीं आएगा। पहला पहला आपके माइंड से ये डाउट खत्म होना चाहिए। दूसरा भाई अब इसको भगाना अगर हमें है तो मेरे पास रीजन है, या तो मैं इसको बैंक से पैसा दे दूं, चेक दे दूं, मैं बोलूं जो भैया तेरा पैसा बन रहा है लो पैसे और जाओ। अगर चेक की बात नहीं करते तो क्या दे दें, अगर ब्लैक मनी है तो कैश दे दो आप, रफा दफा करो। और अगर आपके पास फर्म में पैसे ही नहीं है, ये पार्टनर चालाक था, इसे पता था ये आज ना कल डूबने वाला है ये बिजनेस, पहले ही निकल लो, तो निकल रहे हैं, तो बाकी के दोनों पार्टनर हाथ जोड़ के खड़े हो जाएंगे, बोलेंगे बाद में पैसे देंगे हम आपको, अभी नहीं दे सकते फिलहाल, हम कब देंगे आपको, बाद में देंगे। तो जब बाद में इसको पैसे देने की बात होगी तो इन दोनों के ऊपर बर्डन आ गया ना, तो उस केस में ये क्या करेंगे, एंट्री लोन के नाम से, किस नाम से करेंगे, लोन लिया नहीं है इसने, अपने आप लोन बन गया इसका, ठीक है ना। तो यहां पे जो रिटायरिंग पार्टनर है या तो कैश में दे देंगे या बैंक से दे देंगे या किस में हो सकता है, लोन में, या फिर दोनों ऑप्शन मिक्स हो सकता है। ऐसा भी हो सकता है भाई कितने बन रहे हैं, बोला इक्कीस हजार, एक हजार रुपए कैश ले ले, बीस हजार का लोन है। यह भी हो सकता है ना कि एक हजार रुपए क्या दे दिया, कैश दे दिया और बीस हजार का लोन। अब बात करते हैं जो पैसा कैश में देंगे या बैंक से देंगे तो उसका सीधा इंपैक्ट आएगा कैश या बैंक पे, इसलिए मैंने कैश बैंक अंदर लिखा है क्योंकि माइनस करना है मुझे। और अगर लोन हुआ तो कहां पहुंच जाएगा, लायबिलिटी। दो ही एडजस्टमेंट है इसमें जो सीखने वाली बात है, ध्यान से सुनना आप। एक तो ट्रीटमेंट ऑफ गुडविल था जो कि गेनिंग रेशियो में बांटा, दूसरा जो रिटायरिंग पार्टनर है उसको हमें कैसे सेटलमेंट करना है। तीसरा पॉइंट ये आ जाता है कि सर अगर हमें क्वेश्चन में बताया ही नहीं कि उसको पेमेंट देना है या फिर उसका लोन ट्रीट करना है तो हम क्या करेंगे। ऐसे सिचुएशन में आपके ऊपर डिपेंड करता है, आपको लोन मानना है जी लोन मानिए, और आपको अगर पेमेंट करना है तो पेमेंट मानिए। मैं अपनी जगह होऊंगा तो लोन मानूंगा क्योंकि इधर फिर माइनस करने में थोड़ा टाइम वेस्ट हो जाएगा मेरा, इसलिए मैं क्या मानूंगा, इसको लोन मान के खत्म करूंगा। वो आपके ऊपर डिपेंड करता है टोटली, ठीक है ना। कई बार क्वेश्चन में पता है क्या बोलेगा, जो रिमेनिंग पार्टनर है उसका लोन क्रिएट कर दो दस परसेंट लोन, ऐसे बोल देगा, टेन परसेंट लोन बना दो उसका। तो बच्चा क्या करता है, टेन परसेंट लोन बना दो, मतलब उसे टेन परसेंट की ज्यादा चिंता हो जाती है कि टेन परसेंट का क्या करेंगे, लोन का तो ठीक है, टेन परसेंट का क्या करेंगे। तो मोराल कहानी ये है कि भाई इस टेन परसेंट का कोई लॉजिक नहीं, अगला अकाउंटेंट आएगा यानी अगले साल वाले बच्चे जो आएंगे वो समझ लेंगे इसको, आपको कुछ नहीं करना उसका, ठीक है ना। तो नेक्स्ट अकाउंटेंट जो है उसके ऊपर टेन परसेंट दे दे, बारह परसेंट दे दे, सिर्फ वो दिखावटी के लिए, हमारा इसमें कोई रोल नहीं है। हाँ अगर पूरा सिलेबस होता तो लोन अकाउंट बनाने को आता, लेकिन हमारे सिलेबस में अभी नहीं है लोन अकाउंट फिलहाल के लिए, ठीक है। क्लियर है यहां तक कोई डाउट?
तो इसका डिस्चार्ज कैसे हो सकता है? या तो पूरा पेमेंट हो जाएगा, या फिर पूरा लोन हो जाएगा, या बोथ, दोनों एक्सेप्ट है कि लोन और पूरा पेमेंट हो जाए। अब वाई ऐसा भी कह सकता है मेरे को लोन पसंद नहीं है, मैं तो लोन नहीं मानूँगा अपना, तो बोलेगा भाई लोन पसंद नहीं है तो बीपी ले लो, बिल्स पेबल। तो यहाँ पे ये भी हो सकता है कि वहाँ पे कह दे कि इसको बिल्स पेबल में डिस्चार्ज कर दिया जाए, तो कंफ्यूज नहीं होना। अब तीन ऑप्शन आ गए, या तो लोन, लोन पसंद नहीं आ रहा, क्वेश्चन खुद बोलेगा बिल्स पेबल में डिस्चार्ज करिए, या कैश में या बैंक में। बैंक से बोला तो बैंक माइनस, कैश में बोला कैश माइनस, लोन बोला तो कुछ भी माइनस नहीं, सीधा कहां चला जाएगा, लाइबिलिटी में। इस क्वेश्चन में देखते हैं हमें क्या बोला गया है। हमें इस क्वेश्चन में बोला गया है, कुछ भी नहीं बोला इसने, बस बोलता है रिवैल्यूएशन बैलेंस शीट बना के दिखाएं और आगे कुछ नहीं बोला। तो अब हमारे ऊपर इच्छा है लोन है क्या है, लेकिन अपनी हैसियत भी देख लेना, पैसे देने को है भी या नहीं है, ठीक है। तो देखो पैसा तो मेरे हिसाब से ज्यादा ही बन रहा है, तो आपको सिर्फ और सिर्फ क्या मानना है, लोन। तो सबसे पहले अकाउंट किसका क्लोज करेंगे, रिटायरिंग पार्टनर का। रिटायरिंग पार्टनर का क्लोज करेंगे तो वहां पे कंडीशन आपने देख लिया ना, लोन भी हो सकता है और बैंक भी हो सकता है और बिल्स पेबल भी हो सकता है। तो रिटायरिंग पार्टनर का देखते हैं भाई, साठ हजार रुपए तो कैपिटल है, चौहत्तर सौ रुपए और अट्ठाईस हजार रुपए, तो ये आ गया इसका पिचानवे हजार चार सौ, पिचानवे हजार चार सौ। तो ये पूरा 95,400 का क्या बना दिया जाए बताओ क्या?
भैया माइनस नहीं होगा।
अच्छा हाँ, ये भी माइनस होगा, ये माइनस करके आ गया इक्यानवे हजार रुपए आ गया। बताओ इससे इक्यानवे हजार रुपए का क्या किया जाए, पैसे दे दें? दे ही नहीं सकते, आठ ही हजार है भाई आपके पास। क्या करेंगे, लोन। तो यहां लिखेंगे टू लोन, या आप और अच्छे वर्ड लिखना चाहते हो तो वाइज, और यहां पे क्या लिख देंगे,
या ऐसे नहीं कर सकते कि आठ हज़ार कैश भेज दे बाकी का लोन।
नहीं क्वेश्चन में देखो ये दो वाली बात है, क्वेश्चन बोलेगा, और अपनी मर्जी से या तो आप पेमेंट करिए या तो मत करिए, दो ही चीज हो सकता है, ठीक है ना। अब आगे देखते हैं, दोनों का अकाउंट क्लोज करना है। देखो क्वेश्चन बस लास्ट स्टेज पे चल रहा है, eighty nine four hundred,
ICU में अभी।
eighty nine four hundred, और इसके लिए बताओ क्या इसको भी बैंक से दे दें या बैलेंस सीडी, ये तो दोनों रहेंगे। 89, अरे ऊपर माइनस भी करना है, माइनस और माइनस चौवालीस सौ, यानी sixty six three three four. Answer match करिए अगर दे रखा है तो।
Sixty seven six six seven, एक दो रुपए फर्क आ सकता है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है।
हाँ भैया भैया सही है।
अब यहाँ पे लिख दे कैपिटल, कैपिटल लिख दे यहाँ पे। अब कैपिटल की बात करते हैं तो है हमारे पास एक्स वाई, नहीं वाई तो है ही नहीं, जेड। तो एक्स का है six six three three four और इसका six seven six six seven, तो सिक्स सिक्स इसको थ्री कर दे, चलो कोई दिक्कत नहीं, पूरा आ जाएगा
अरे राउंड ऑफ हो जाएगा ना।
एक चौंतीस, ठीक है,
भैया बोल देना सही है।
राउंड ऑफ कैसे होगा?
एक चौंतीस और इक्यानवे और plus forty nine, two seventy four.
ट्वेंटी
कोई दिक्कत? तो मेरे हिसाब से देखो, जिन बच्चों ने, जिस स्टूडेंट ने इसको बड़े ध्यान से देखा होगा, मेरे हिसाब से कोई बहुत ऐसा लेंदी नहीं है इसमें। कॉन्सेप्ट सिर्फ एड ऑन हुआ, आपको ध्यान देना है इस क्वेश्चन को। अगर आप एक बार प्रैक्टिस फिर दोबारा बिना देखे करते हो तो डेफिनेटली आपको कॉन्सेप्ट तो पूरा माइंड में आ जाएगा कि भाई ये चैप्टर कैसे करना है। मैंने कहा छह नंबर में यही टाइप, इसी टाइप का क्वेश्चन आना है आपका, एक क्वेश्चन जो आएगा। तो आप फटाफट नोट करिए, हमारे बुक का क्वेश्चन नंबर था ये, नोट करिए इसको।
कर रहा हूँ यार।